दंते वाड़ा पुलिस के सामने दो दिन पूरू पांश नकसलियों ने आत्मसमर्पन किया था इनी में से एक नकसली सोम्डू वेड़ी ने पुलिस को बताया था कि हत्यार खरीदने के लिए नकसल लीडरों ने बेंडर गुड़ा गाओं के बाहर एक आम की पेड़ की कोट्री में दो लाख रुपे नगद और अन्यसमागरी छिपा रखी है सुचना के आधार पर जवान नकसली वेड़ी के साथ मौके पर पहुँचे और सभी सुरक्षा जांच उपरां पेड़ की कोट्री से एक एक करके कई बैग निकाले बैग में दो लाख नगद, साहित्य, बिजली के तार, बॉल पेन आदी बरामत किया गया बकाइदा बरामदी के समय सभी गतिविधियों की रिकॉर्डिंग की गई जवानों ने अपने फोन पे ही रिकॉर्डिंग की है ऐसा पहली बार हुआ है कि नकसली द्वारा चिपाए गई समागरी को बरामत किया गया है दंते वारा की पुलिस अधिक शक डॉक्टर अभिशेक पल्लव के अनुसार बरामत रकम नकसली हत्यार खरीदने में उप्योग के लाने वाले थे मगर वे अपने मनसूबों में कामियाब नहीं हो पाए परामत किया गया है था उसके जवारा बताया गया है कि वा कमलेश मलांगी एरिया कमिटी सदस है प्रदीब सप्लाई टीम सदस मलांगी एरिया कमिटी सोमुडू जगदीश और संजु के विद्देवा के सतथ संपर्क में था और उसे सप्लाई लाइन में सामान की कमी जो की लॉकडाउन के कारण हो रही है इसलिए उसको आफ पास के प्रांट से किसी भी तरह से वाड़ी और स्टेशनरी लाने की जिम्मेदारी दी गई थी उसे उसने बताया कि उमेश उर्फुरेश के संपर्क में रहकर उसके पास ये दो लाख रुपए उसको दिये गए थे सामान खरीदने के लिए क्योंकि वो सामान खरीदने के लिए नहीं जा पाए और बीच में ही मन Germans बदलकर पुलिस के संपर्क में आने के बाद उसने आटतासरप्ण कर दिया तो उसने जानकारी दी कि यह जो ठीकाना है जहांपे यह सामान हो सकता है ये बड़े गुड़रा, एटेपाल और छोते गुड़रा के आफपास कहीं हो सकता है उसकी निशान देई पे आफपास जितने समिदनसील इलाके थे वहाँ पे चेकिंग करेक आई गई जो पुराने सरेंडर काडर हैं उनसे भी जानकर ही उटाई गई कि इस इनलाकों में कहां पर ठिकाना हो सकता है बड़े गुड़रा में ये जो ठिकाना है जंगल में एक पेर के तहके नीचे उचे पेर में हमने इसको लोकेट किया जिसमें की एक सटाडे मारक है सटार मारक हैं जन्रधी दीविस्ी रांक आयोस पर स्टेमाल करते हैं इसके भी Weis, ऌut भी limo का हो सकता है मंगतु, यगदीश का हो सकता है देवा का हो सकता है देश टीवी के लिए दंतेवाडा से धर्मेंद्र महापात्र की रिपोर्ट